देखने जा रहे हैं friends esstimation of urine. Urine में कौन कौन सा टेस्ट होता है हम लोग में। ना हम लोग आते हैं अपार्टस पे। अपार्टस मतलब हो गया नीड्स, जो हमारे टेस्ट जो टेस्ट करेंगे, Esstimation of urine करेंगे, उसमें हम लोग का किस किस सामान का ज़रूरत पड़ेगा, किस किस चीज़ का ज़रूरत पड़ेगा, कौन सा इंस्ट्रूमेंट का ज़रूरत पड़ेगा, ये सब हमने सबसे पहले हम लोग देखते हैं test tube and test tube rack, spirit lamp, test tube holder, filter paper. Video में एंड तक बने रखिएगा ताकि हम पूरा वीडियो को आप लोग को एक्सप्लेन कर सकें। नेक्स्ट हम लोग आते हैं रिएजेंट्स। यूरिन एनालिसिस में जो हम लोग का रिएजेंट है वो कौन कौन सा रिएजेंट यूज होगा और किस किस रिएजेंट का किस क्या क्या काम है, कौन कौन सा टेस्ट परफॉर्म करने के लिए। सबसे पहले हम लोग देखते हैं दोस्त एसिडिक एसिड, ये हम लोग का हो गया यहाँ पे एसिडिक एसिड यूरिन प्रोटीन के लिए हम लोग यूज करते हैं। Next Benedict solution, Benedict solution हो गया हम लोग का शुगर के लिए, यूरिन शुगर के लिए यूज करते हैं। सल्फर पाउडर, सल्फर पाउडर होता है जो बाइल सॉल्ट के लिए यूज होता है। जो हमारे यूरिन में बाइल सॉल्ट होता है वो किसके थ्रू पता चलता है, सल्फर पाउडर के थ्रू। नेक्स्ट फोर्थ हम लोग आते हैं बेरियम क्लोराइड। बेरियम क्लोराइड हो गया हम लोग का बाइल पिगमेंट। बाइल पिगमेंट के यूरिन में जो बाइल पिगमेंट होता है उसके लिए हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट हम लोग आते हैं सैंपल, कौन सा सैंपल हम लोग को यूज करना है, तो इसमें यूरिन सैंपल का रिक्वायरमेंट होता है जो कि यूरिन पॉट में होना चाहिए, स्टेरलाइज होना चाहिए सारा यूरिन। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रिकॉशन। हम लोग प्रिकॉशन क्या क्या लेंगे टेस्ट परफॉर्म करने के थ्रू। उस समय जो हम लोग टेस्ट परफॉर्म करेंगे तो उस समय हम लोग क्या क्या प्रिकॉशन लेंगे। प्रिकॉशन में सबसे पहला हम लोग देखते हैं use the hand gloves. Use the hand gloves का मतलब इसमें हम लोग हैंड ग्लव्स का यूज करेंगे सबसे पहला चीज़। दूसरा mask using before the urine analysis. Urine analysis करने से पहले हम लोग मास्क जरूर यूज करेंगे। ये सब कंपलसरी है, प्रिकॉशन लेना ही चाहिए ताकि कोई भी वायरल डिजीज़ हम लोग के अंदर इंटर ना करे। थर्ड हो गया यूज़ द लैम्प केयरफुली। जो हम लोग स्प्रिट लैम्प का यूज करेंगे वो केयरफुली करेंगे ताकि हम लोग का बॉडी में कहीं भी हार्म ना करे। नेक्स्ट आते हैं do not try to touch the reagent by any body parts. कोई भी बॉडी पार्ट्स में टच होने से आप लोग ज़रूर बचाएं कोई भी रिएजेंट, क्योंकि कोई इरिटेशन भी होता है बहुत सारे रिएजेंट अगर एसिडिक रहा तो बर्निंग का भी केस बन जाएगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं फिजिकल एग्जामिनेशन। फिजिकल एग्जामिनेशन में सबसे पहले हम लोग देखेंगे collection urine centre urine sample and observe the quantity of urine. Urine का जो क्वांटिटी है वो हम लोग देखेंगे सबसे पहले। Now next, what is the colour of urine. Urine का कलर कैसा होता है ये सबसे पहले हम लोग देखेंगे। रिजल्ट भी आपको बताएंगे हम इसके बाद। ना उसके बाद हम लोग देखते हैं थर्ड नंबर पे। थर्ड में examination the and examining the pH and specific gravity. इसमें स्पेसिफिक ग्रेविटी और पीएच देखेंगे। फोर्थ, अपीयरेंस में भी hazy, cloudy, turbid and clear भी हो सकता है। यूरिन का कलर कैसा होता है, straw, pale yellow, yellowish, reddish, orange, whitish. ये हम लोग नोट्स में सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे pH of urine is acidic. हम लोग का यूरिन का पीएच जो होता है वो एसिडिक होता है। और नोट्स का दूसरा पॉइंट हो गया हम लोग का स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.003 टू 1.0035, ये हम लोग का हो गया specific gravity of urine. Next हम लोग आते हैं एग्जामिनेशन, केमिकल एग्जामिनेशन दूसरा नंबर। वो हम लोग फिजिकल एग्जामिनेशन दिखे थे। नेक्स्ट हम लोग आते हैं केमिकल एग्जामिनेशन पे। सबसे पहले केमिकल एग्जामिनेशन का डिफिनीशन हम लोग देखते हैं। We can examine the chemical test of urine by urine analysis test strip and show manual method. ये हम लोग एग्जामिनिंग, एग्जामिन करेंगे केमिकल टेस्ट से यूरिन एनालिसिस स्ट्रिप के थ्रू, और ये हम लोग का मैनुअल मेथड इसको बोलते हैं। नाउ सबसे पहले हम लोग देखते हैं urine प्रोटीन। सबसे पहला पॉइंट में हम लोग देखे थे urine प्रोटीन, जिसके लिए यूज होता है रिएजेंट एसिडिक एसिड। सबसे पहला urine प्रोटीन था, नहीं दूसरा था ये शायद दूसरा था। री-, रिएजेंट इसमें यूज करेंगे हम लोग एसिडिक एसिड। नाउ सैंपल इसमें यूरिन रहेगा। नेक्स्ट हम लोग आते हैं नीड ऑफ एग्जामिनेशन। सबसे पहले हम लोग एग्जामिनेशन अगर करते हैं केमिकल एग्जामिनेशन, तो सबसे पहले हम लोगों को कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ेगा। सबसे पहले glass test tube, test tube holder, spirit lamp. No प्रोसीड्योर प्रोसीड्योर सबसे पहले हम लोग देखते हैं पहला पॉइंट जो कि प्रोसेस का होता है। Take three to four ml of urine sample in test tube and heat upper part of the sample under the spirit lamp for few minute. एक टेस्ट ट्यूब लेंगे, उसमें तीन से चार एम एल यूरिन सैंपल डालेंगे एंड उसके यूरिन जितना देर रहेगा, जितना चार एम एल रहेगा, तो जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है, नीचे नहीं, सबसे ऊपर वाला यूरिन का जो पार्ट है उसको हम लोग कुछ मिनट तक अंडर स्पिरिट लैंप उसको हीट करेंगे। नाउ उसके बाद हम लोग देखते हैं and observe the upper area of sample, it found cloudy and add drop two to four drop of acidic acid. अगर अपर एरिया में क्लाउडी दिखता है हमारा तो वहाँ पे हम लोग एसिडिक एसिड ऐड करेंगे। Then then observe if cloud is removed from the sample it means protein absent in case of phosphate. Phosphate के थ्रू जो हम लोग अगर उसमें प्रोटीन होगा तो वो क्लियर हो जाएगा, रिमूव्ड हो जाएगा, तो मतलब हम लोग का प्रोटीन उसमें एब्सेंट है। Now and cloud is clear visual after adding acidic acid protein present in urine sample.